दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में सरकारी सहायता से हर साल लगेंगे 40 कृषि उद्योग, इन लोगों को मिलेगा पैसा। जी हाँ, कोरोना काल में बेरोजगार हुए युवक के लिए अच्छा अवसर है। अगर उनके पास नया आइडिया है तो सरकार उन्हें कृषि उद्योग लगाने के लिए पैसा देगी। पहले से अगर कोई कृषि उद्योग चला रहे हैं तो वे भी इसका लाभ ले सकते हैं, लेकिन उद्योग पारंपरिक नहीं बल्कि नवाचार आधारित हो। योजना से बिहार में हर साल 40 नए कृषि उद्योग लगेंगे।
आपको
आपको बता दें कि योजना के अनुसार इच्छुक आवेदकों को पहले ट्रेनिंग दी जाएगी, इसके बाद उन्हें उद्योग लगाने का पैसा मिलेगा। ट्रेनिंग के दौरान आवास और खाने पीने की व्यवस्था के साथ अलग से स्टाइपेंड मिलेगा। इस योजना के तहत दो कंपोनेंट हैं। पहला सब उमंग, इसमें ट्रेनिंग के दौरान युवकों को दस हजार रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। आइडिया अगर केंद्र ने चयनित किया तो उन्हें पाँच लाख तक की राशि सहायता के रूप में मिलेगी। दूसरा कंपोनेंट है सब स्वावलंबी, इसके तहत इच्छुक लोगों को ट्रेनिंग के दौरान पच्चीस हजार रुपये मिलेंगे और बाद में उद्योग लगाने के लिए पच्चीस लाख रुपए तक की सहायता राशि दी जाएगी।
आपकी
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत सरकार की रफ्तार योजना के तहत शुरू हुई इस नई योजना के लिए देश के चालीस संस्थानों का चयन हुआ है। उसमें राज्य का बिहार कृषि विश्वविद्यालय भी शामिल है। अगली बड़ी खबर, लॉकडाउन के दौरान ग्रामीण इलाकों में सख्ती, सभी शादियां व श्राद्ध की बनेगी रिपोर्ट, व्हाट्सएप ग्रुप पर बीमार ग्रामीणों की सूचना रहेगी। जी हां, बिहार के ग्रामीण इलाकों में लॉकडाउन का पालन सुनिश्चित करने के लिए और सख्ती बरती जाएगी। इसके लिए प्रखंड स्तर के अधिकारियों को विशेष जिम्मा दिया गया है। गांव में होने वाली शादी व श्राद्ध कर्म की भी रिपोर्ट लिखी जाएगी। राज्य सरकार के दिशा निर्देश पर गांव में लॉकडाउन का पालन कराने के लिए पुलिस की गश्ती बढ़ाने का निर्णय लिया गया है ताकि गांव में लॉकडाउन के नियमों का पालन हो सके। ऐसा नहीं करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में संक्रमण का दर अब भी अधिक है और गांव के लोग जागरूकता के अभाव में शादी विवाह एवं श्राद्ध में जुट रहे हैं। ऐसे में संक्रमण घटने की जगह बढ़ने का खतरा है। इस कारण पुलिस की गश्त बढ़ाने का अनुरोध स्वास्थ्य विभाग ने पुलिस मुख्यालय से किया है। बिहार में टीका एक्सप्रेस की शुरुआत, 45 प्लस के लोगों को दी जाएगी वैक्सीन। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस को हराने के लिए अब टीकाकरण अभियान जोरों शोरों से चल रहा है। अब नीतीश सरकार ने चलंत टीकाकरण केंद्र चलाने का फैसला किया है। इसके लिए टीका एक्सप्रेस की शुरुआत होगी। राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने सभी जिलों के सिविल सर्जन को टीका एक्सप्रेस शुरू करने का निर्देश दिया है। उन्होंने निर्देश में कहा है कि टीका एक्सप्रेस सुदूर ग्रामीण इलाकों तक जाएगा और लोगों को कोरोना का टीका लगाएगा। उन्होंने इस चलन टीकाकरण के माध्यम से 45 से अधिक उम्र के सभी लोगों का टीकाकरण करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत 700 वाहन टीका एक्सप्रेस के रूप में चलेगी।
जी हाँ, एडवांटेज केयर की फ्री एंबुलेंस सेवा के बाद अब ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर की सुविधा जल्दी लॉन्च होगा मोबाइल ऐप। राजधानी पटना के लोगों को मुफ्त एंबुलेंस सेवा देने के बाद एडवांटेज केयर अब मरीजों को मुफ्त में ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर की सुविधा भी उपलब्ध कराएगा। फिलहाल दो ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर की व्यवस्था की गई है। कोई भी जरूरतमंद helpline number seven zero six triple one four seven four two पर शंकर बोस को फोन करके इसे प्राप्त कर सकता है, लेकिन इसे लौटाना भी होगा। इसके अलावा आपको बता दें कि इसने पिछले दिनों शहर के लोगों के लिए मुफ्त एम्बुलेंस सेवा शुरू की है। यह एम्बुलेंस ऑक्सीजन सिलेंडर और व्हील चेयर की सुविधा के साथ है। कोई भी व्यक्ति helpline number seven four double eight zero three four eight two four पर फोन करके मुफ्त एम्बुलेंस की सेवा ले सकता है। यह सेवा 24 घंटे उपलब्ध है। बड़ी खबर, बिहार में दिखेगा यास तूफान का असर, तीन दिनों तक भारी बारिश के आसार, मानसून भारत की सीमा पर पहुंचा। जी हां, यास तूफान के मद्देनजर मौसम विज्ञान केंद्र ने बिहार में भी येलो अलर्ट जारी कर दिया है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी संजय कुमार का कहना है कि तूफान के कारण राज्य के पूर्वी भाग में 24 मई यानी आज से बारिश शुरू होने की संभावना है। 25 एवं 26 मई को पूरे प्रदेश में बारिश के आसार है। गौरतलब है कि अरब सागर में उठे चक्रवात ने भी बिहार में काफी असर दिखाया, जबकि इसकी दूरी बिहार से कहीं अधिक थी। अगली बड़ी खबर, पटना विश्वविद्यालय में प्रवेश परीक्षा के लिए जल्द शुरू होगी प्रक्रिया, जाने आपको क्या करना है। जी हाँ, शैक्षणिक सत्र को नियमित करने के लिए पटना विश्वविद्यालय की ओर से नामांकन के लिए कवायद आरंभ कर दी गई है। पटना विश्वविद्यालय यानी पीयू बिहार का सबसे प्रतिष्ठित और पुराना विश्वविद्यालय भी है। इस विश्वविद्यालय में शैक्षणिक सत्र दूसरे विश्वविद्यालय की अपेक्षा काफी हद तक ठीक रहता है, लेकिन कोरोना का असर यहाँ भी पड़ ही गया है, जिसको लेकर अब पटना विश्वविद्यालय में नामांकन से लेकर परिणाम जानने की प्रक्रिया भी पूरी तरह ऑनलाइन होगी। इसके लिए एक एजेंसी को जिम्मेवारी सौंपी गई है। मई के अंत तक निजी एजेंसी को एंट्रेंस टेस्ट लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन के लिए आवश्यक प्रक्रिया तैयार करने का भी निर्देश दिया है। आपको बता दें कि पीयू की प्रवेश परीक्षा व परिणाम की प्रक्रिया को पूरी तरह इंटीग्रेटेड किया जा रहा है। इससे नामांकन से लेकर परिणाम तक की प्रक्रिया पूरी तरह डिजिटल होगा। ऐसे में छात्रों को भी भागदौड़ नहीं करनी होगी। अगली बड़ी खबर, रद्द नहीं होगी सीबीएसई बारहवीं के बोर्ड परीक्षाएं, एक जून को होगा तारीख का ऐलान, जेईई मेन और नीट का भी होगा आयोजन। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और अन्य केंद्रीय मंत्रियों, शिक्षा राज्य मंत्री, विभिन्न राज्यों के शिक्षा मंत्रियों और शिक्षा सचिवों के साथ बारहवीं की लंबित बोर्ड परीक्षाओं के महामारी के बीच आयोजन को लेकर कल 23 मई 2021 को हुई वर्चुअल मीटिंग के दौरान मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। हालांकि परीक्षा का फॉर्मेट में बदलाव किया जा सकता है। सीबीएसई बोर्ड द्वारा परीक्षाओं को लेकर तारीखों की घोषणा और एग्जाम पैटर्न के लिए 1 जून 2021 को घोषणा की जाएगी। इसी प्रकार प्रवेश परीक्षा यानी कि जेईई मेन, नीट आदि का प्राप्त जानकारी के अनुसार आयोजन किया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, बिहार में टूट रही है कोरोना संक्रमण की रफ्तार, आज मिले चार हजार दो नए मामले, बढ़ सकता है लॉकडाउन। जी हाँ, बिहार में लॉकडाउन का सकारात्मक असर कोरोना मामलों पर दिख रहा है। यह मामलों में लगातार कमी आ रही है। बिहार में कोरोना संक्रमण की दर रविवार को तीन फीसदी पर पहुंच गई। राज्य में पिछले 24 घंटे में 4002 नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इस दौरान राज्य में एक लाख बत्तीस हजार पाँच सौ नब्बे सैंपल की कोरोना जांच की गई। वहीं आपको बता दें कि पटना में सर्वाधिक सात सौ पंचानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इसके अलावा राज्य के चौदह जिलों में सौ से अधिक नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है, जिसमें अररिया में एक सौ पैंतालीस, बेगूसराय में एक सौ अस्सी, भागलपुर में एक सौ तेईस, गया में एक सौ छब्बीस, गोपालगंज में एक सौ बीस, कटिहार में एक सौ आठ, मधेपुरा में एक सौ सात, मुजफ्फरपुर में एक सौ पंचानवे, पूर्णिया में एक सौ अठारह, सहरसा में एक सौ उन्नीस, समस्तीपुर में एक सौ उनहत्तर, एक सौ सतासी, वैशाली में एक सौ चौवन और पश्चिमी चंपारण में एक सौ सत्रह नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, सुशील मोदी ने बीजेपी कार्यकर्ताओं से की अपील, कहा कोविड से अनाथ बच्चों के लिए शिक्षा की जिम्मेदारी। जी हाँ, बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा के सदस्य सुशील कुमार मोदी ने कोविड से अनाथ हुए बच्चों की शिक्षा की जिम्मेदारी लेने के लिए बीजेपी के कार्यकर्ताओं से अपील की है। उन्होंने ट्वीट करके इस संबंध में कहा कि कोरोना महामारी से बड़ी संख्या में ऐसे लोगों की भी असामयिक मृत्यु हो गई है जो परिवार में कमाने वाले सदस्य थे। ऐसे में अब उनके बच्चों की शिक्षा और भरण पोषण कठिन हो गया है। इसको देखते हुए बीजेपी के कार्यकर्ता इसकी जिम्मेदारी ले। उन्होंने सरकार से परवरिश योजना के दायरे को भी बढ़ाने के लिए कहा। सुशील मोदी ने लिखा, महामारी के इस कठिन समय में भाजपा के सभी सक्षम कार्यकर्ताओं, विधायकों और सांसदों को कोविड अनाथ बच्चों की शिक्षा पूरी करने की जिम्मेदारी अपने ऊपर लेनी चाहिए। अगली बड़ी खबर, जीतन राम मांझी ने टीके के प्रमाण पत्र पर पीएम की तस्वीर पर जताई आपत्ति। अब तक एक लाख चौबीस हजार एक सौ पचहत्तर लोगों को लगी है वैक्सीन। जी हाँ, पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के प्रमुख जीतन राम मांझी ने कोरोना टीका के प्रमाण पत्र पर लगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर पर आपत्ति जताई है। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि कोवैक्सीन का दूसरे डोज के उपरांत मुझे प्रमाण पत्र दिया गया जिसमें प्रधानमंत्री की तस्वीर लगी है। देश में संवैधानिक संस्थाओं के सर्वसर्वा राष्ट्रपति है, इस नाते उसमें राष्ट्रपति की तस्वीर होनी चाहिए। वैसे तस्वीर ही लगानी है तो राष्ट्रपति के अलावा पीएम और स्थानीय सीएम की भी तस्वीर हो। वहीं आपको बता दें कि राज्य में पिछले 24 घंटे में एक लाख चौबीस हजार एक सौ पचहत्तर व्यक्तियों को कोरोना का टीका दिया गया है। बड़ी खबर, सीएम नीतीश ने अधिकारियों को दिया निर्देश, समय पर पूरा करे गंगा पर बन रहे नौ मेगा पुल। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि गंगा नदी पर निर्माणाधीन नौ मेगा पुल परियोजना को समय सीमा के अंदर पूरा करे। इसी दरमियान मुंगेर घाट रेल सह सड़क पुल के बारे में कहा कि इसका शिलान्यास वर्ष दो में अटल बिहारी वाजपेयी जी से हमने कराया था, अब यह बनकर तैयार है। इसके अप्रोच के बचे हुए 650 मीटर काम को जल्द से जल्द पूरा करें। इसके साथ ही उन्होंने पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि कच्ची दरगाह से बिदुपुर पुल, बक्सर के पुराने पुल का जीर्णोद्धार, राजेंद्र सेतु के समानांतर नए छह लेन, अंटा घाट से सिमरिया पुल का निर्माण कार्य निर्धारित समय सीमा के अंदर पूरा करे। महात्मा गांधी सेतु के समानांतर नया फोर लेन पुल, मनिहारी से साहिबगंज के बीच निर्माणाधीन नया पुल एवं विक्रमशिला सेतु के कार्य में भी तेजी लाई जाए। अगली बड़ी खबर, लॉकडाउन बढ़ाने पर नीतीश सरकार आज लेगी बड़ा फैसला। सीएम नीतीश ने लॉकडाउन बढ़ाने के दिए संकेत। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रदेशवासियों के नाम एक अपील में कहा है कि कोरोना संक्रमण की दर में यद्यपि कमी हो रही है, किंतु भविष्य की संभावनाओं को देखते हुए हम सबों को पूरी तरह सतर्क रहना है। डॉक्टरों की सलाह एवं सुझाव को मानना चाहिए। लॉकडाउन के अच्छे नतीजे मिल रहे हैं। जनता द्वारा गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है। इसका परिणाम यह हुआ कि अब मरीजों की संख्या में कुछ दिनों में कमी आ रही है। 25 मई के पूर्व बैठक कर यह निर्णय लेंगे कि आगे क्या करना है, लॉकडाउन बढ़ाया जाए या नहीं, इस पर विचार 25 मई के पहले कर दिया जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ गृह विभाग के सूत्रों का कहना है कि बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लॉकडाउन की पूरी अद्यतन जानकारी दी जाएगी। उनकी सहमति के बाद मुख्य सचिव राज्य में अगले 10 दिनों के लिए लॉकडाउन थ्री की घोषणा कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, नीतीश कैबिनेट के मंत्री अब नहीं करेंगे भ्रमण, मुख्यमंत्री ने कोरोना संकट में ऐसा करने से किया मना। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कैबिनेट के मंत्रियों को भ्रमण करने से मना कर दिया है। इस संबंध में सभी मंत्रियों को सूचित कर दिया गया है। कैबिनेट सचिवालय के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने इस संबंध में सभी मंत्रियों को पत्र भेजा है। पत्र में कहा गया है कि कोरोना महामारी पर नियंत्रण को लेकर राज्य सरकार ने लॉकडाउन लगाया है। इस अवधि में मंत्रीगण अपने क्षेत्र या अपने प्रभाव वाले जिलों में योजनाओं के कार्यान्वयन एवं अन्य कारणों से परिभ्रमण कर रहे हैं। अभी कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर चल रहा है। राज्य सरकार द्वारा कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के उद्देश्य से व्यक्ति एवं वाहनों के आवागमन पर कड़े प्रतिबंध लगाए गए हैं, जिसके कारण मंत्रीगण द्वारा प्रतिबंध की अवधि में जिलों का भ्रमण करने से आम जनता द्वारा प्रतिबंधों का उल्लंघन करने के प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। अगली बड़ी खबर, क्रिकेट प्रेमियों के लिए एक बुरी खबर है। एशिया कप 2021 हुआ स्थगित, एशियन क्रिकेट काउंसिल ने किया ऐलान। जी हाँ, कोविड 19 की स्थिति के कारण क्रिकेट कैलेंडर में लगातार बदलाव के कारण समय उपलब्ध नहीं होने के चलते एशिया कप का 2021 टूर्नामेंट अब 2023 में होगा। इस साल इस महाद्वीपीय टूर्नामेंट को पाकिस्तान से श्रीलंका में स्थानांतरित किया गया था, लेकिन वहां भी मामलों के बढ़ते के कारण इसे रद्द करना पड़ा है।
और अंत की बड़ी खबर, संयुक्त किसान मोर्चा को मिला 12 विपक्षी पार्टियों का समर्थन, 26 मई को देश भर में प्रदर्शन कर मनाएंगे काला दिवस। जी हाँ, नए कृषि कानून के मसले पर किसान संगठनों और सरकार के बीच गतिरोध थमता नजर नहीं आ रहा है। कृषि कानून का विरोध कर रहे किसान नेताओं को एक बार फिर विपक्षी दलों का समर्थन मिला है। कांग्रेस समेत 12 बड़े विपक्षी पार्टियों ने संयुक्त किसान मोर्चा के उस फैसले का समर्थन किया है जिसमें 26 मई को देश भर में प्रदर्शन करने की घोषणा की गई है। मालूम हो कि इस दिन किसान आंदोलन के शुरू छह महीने पूरे हो रहे हैं, जिसे लेकर इस दिन को काला दिवस के रूप में मनाया जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार सरकार को लॉकडाउन को और कितने दिनों के लिए बढ़ाना चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।